We will discuss some solved numerical based on this unit. Myself Kalpana Khandelwal. प्रश्न वन फर्स्ट न्यूमेरिकल 2000 डिग्री एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य वाली विकिरणों के संगत फोटोन की ऊर्जा की गणना कीजिए। यहाँ हमसे क्या मांग रहा है? फोटोन की ऊर्जा, मतलब यहाँ हमें सी की वैल्यू दी हुई है, एच की वैल्यू दी हुई है। हमें पता है फोटोन की ऊर्जा वैल्यू क्या होती है, ई फॉर्मूला क्या है, E is equals to H nu, और we can write H is equals to C by lambda. हमें एच की वैल्यू देखो ऊपर दी हुई है प्लैंक्स कांस्टेंट, सी की वैल्यू दी हुई है और लैम्डा की वैल्यू 2000 डिग्री एंगस्ट्रॉम दी हुई है। हम इसको लैम्डा को कन्वर्ट कर लेंगे सेंटीमीटर में इंटू टेन रेज़ माइनस एट से मल्टीप्लाई करके। सिंपली हमने क्या किया, तीनों की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी, सॉल्व कर लेंगे तो हमारी आ जाएगी फोटोन की ऊर्जा। तो इस तरह से हम किसी भी फोटोन की ऊर्जा ज्ञात कर सकते हैं। Second, six into ten raise to the minus seven metre तरंग दैर्ध्य वाली विकिरणों से संकलन ऊर्जा की गणना कीजिए। हमें सेम चीज है, हमें इसकी एनर्जी कैलकुलेट करनी है और हमें सारी चीजें दी हुई हैं। नाउ एक सेल में से जिसमें ऑक्सैलिक अम्ल का 10 एम एल विलयन उपस्थित है, 2500 डिग्री एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य के विकिरण को प्रभावित किया जाता है। विकिरण ऊर्जा के 80% अवशोषण पर ऑक्सैलिक अम्ल की सांद्रता 0.05 से 0.04 मोलर हो जाती है। दिए गए तरंग दैर्ध्य पर ऑक्सैलिक अम्ल के प्रकाश रासायनिक विघटन के लिए क्वांटमी लब्धि की गणना कीजिए। हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें क्वांटमी लब्धि की कैलकुलेशन करनी है। हमें पता है लैम्डा का मान एंगस्ट्रॉम में हो तो ऊर्जा का फॉर्मूला हमारा ये होता है। तो हम सबसे पहले ई कैलकुलेट करेंगे। ई के लिए हमें लैम्डा, लैम्डा देखो यहाँ दी हुई है 25 डिग्री, इससे हम किलो जूल्स में ऊर्जा हमने पता कर ली। अब अवशोषित विकिरण की ऊर्जा देखो 80 जूल 0.08 किलो जूल्स हो गया। अब अवशोषित आइंस्टीनों की संख्या, आइंस्टीनों की संख्या हम कैलकुलेट कर लेंगे, दिस डिवाइडेड बाय ये हमारी ई के बराबर ये हमारा आ जाएगा। अब सांद्रता में कमी, कमी हमने देखी 0.01 मोल पर लीटर हो रही है। 10 एम एल विलयन में अपघटित ऑक्सैलिक में मोलों की संख्या, हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे। अपघटित मोलों की संख्या अवशोषित आइंस्टीनों की संख्या के बराबर होता है। ये क्वांटम लब्धि हम वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे और कैलकुलेट कर लेंगे। नाउ अभिक्रिया two H I is equals to H two plus I two की क्वांटम लब्धि 2 है, तो 0.01 मोल एच आई को अपघटित करने के लिए अवशोषित क्वांटम की संख्या ज्ञात कीजिए। स्टूडेंट्स, सबसे पहले हमें क्वांटम लब्धि वाले क्वांटम यील्ड वाले वीडियो देखने होंगे, जिससे हमें क्वांटम लब्धि समझ में आए कि क्या करना होता है। हमें पता है क्वांटम लब्धि बराबर होता है निश्चित समय में अभिक्रिया करने वाले अणुओं की संख्या डिवाइडेड बाय इतने ही समय में अवशोषित क्वांटमों की संख्या। क्वांटम लब्धि हमें देखो ऊपर टू दी हुई है, निश्चित समय में क्रिया करने वाले अणुओं की संख्या। इतने मोल इतने mole point zero one into Avogadro's number से हमने मल्टीप्लाई कर लिया। अवशोषित क्वांटम हमें कैलकुलेट करना है, हम इसको यहाँ ले आएँगे, ये ले आएँगे, फॉर्मूला सब्स्टिट्यूट कर लेंगे और इस तरह से हमारी ये वैल्यू आ जाएगी। Now next point zero five molar सांद्रता वाले प्रकाश अवशोषी पदार्थ के लिए एक विलयन में एक वर्गीकरण विकिरण प्रभावित किया गया। देखो हमारे सेल में क्या है, कॉन्सेंट्रेशन दी हुई है हमें। यदि 10 सेंटीमीटर लंबे पथ के विलयन में से, मतलब उसकी जो वो है चौड़ाई कितनी है 10 सेंटीमीटर में से प्रभावित करने पर विकिरण की तीव्रता एक चौथाई रह जाए तो पदार्थ का मोलर विलोप स्थिरांक तथा मोलर अवशोषण गुणांक ज्ञात करना है। अब बियर नियम के अनुसार क्या था, I T बराबर आई जो ten minus A C X. यहाँ देखो I T upon I zero one by four point five A dash, क्योंकि एक चौथाई रह जाता है देखो, है ना। अब ए डैश मोलर विलोप गुणांक हमें कैलकुलेट करना है, सी हमें पॉइंट जीरो फाइव कॉन्सेंट्रेशन दी हुई है, एक्स मोटाई हमें पता है टेन है, हम इनकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे, लॉग ले लेंगे, लॉग लेने के बाद हम इस तरह से इनकी वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। नाउ 4400 डिग्री तरंग तरंग दैर्ध्य वाले नीले प्रकाश द्वारा 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रकाश की इतनी जूल प्रति सेकंड तीव्रता में सिनेमिक अम्ल का प्रकाश ब्रोमीनीकरण से डायब्रोमिनाइजेशन अम्ल बनाया गया। इसे 20 मिनट तक उद्बोधित करने पर ब्रोमीन की सांद्रता इतने मिलीमोल रह घट गई। यदि विलयन के 80 परसेंट प्रकाश अवशोषित होता है तो क्वांटम लब्धि ज्ञात करनी है। क्वांटम लब्धि के लिए हमें अभिक्रिया करने वाले मोलों की संख्या और अवशोषित क्वांटमों की संख्या पता होनी चाहिए। अब ये हमें पता करनी पड़ेगी। सबसे पहले हम ई पता करेंगे। ई के लिए H C by lambda, H की वैल्यू पता है, सी की वैल्यू पता है, लैम्डा हमें ऊपर दी हुई है देखो, है ना, और इससे हमने ई कैलकुलेट कर लिया। प्रकाश की तीव्रता भी हमें दी हुई है। अब 20 मिनट में अवशोषित विकिरण ऊर्जा, तो हमने क्या किया, प्रकाश की तीव्रता इंटू टाइम इंटू, क्योंकि ये मिनट में दी हुई है इसको सेकंड में कन्वर्ट कर दिया, और 80 परसेंट था तो 80 अपॉन हंड्रेड, ये हो जाएगा 1.44 जूल्स। अब अवशोषित क्वांटमों की संख्या 1.44 डिवाइडेड बाय this, वो फॉर्मूला हमने फिट किया तो हमारा ये आ गया। अब ब्रोमीन करने की संख्या ये हम 0.75 millimole into Avogadro's number divided by this, इससे हमें ये आ जाएगा और क्वांटम लब्धि फिर हम कैलकुलेट कर सकते हैं।
कोई यंत्र, कोई तंत्र यदि second three into ten sixteen quanta प्रकाश को अवशोषित करता है, इसे पाँच मिनट तक प्रकाश दर्शाने पर ज्ञात हुआ कि point zero zero one mole अणु पदार्थ क्रिया कर पाया। तंत्र की क्वांटम दक्षता की गणना करो। क्वांटम दक्षता की गणना करनी है। एक सेकंड में अवशोषित घंटों की संख्या हमें दी हुई है। पाँच मिनट में फाइव इंटू मिनट को सेकंड में कन्वर्ट कर देंगे और हम इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हमारा ये आ गया। इतने ही समय में अभिक्रिया करने वाले मोलों की संख्या पॉइंट ज़ीरो वन मोल यहाँ इसने दिया ही है। अब इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे एवोगैड्रो नंबर से और यहाँ हम देखो निश्चित समय में अभिक्रिया करने वाले अणुओं की संख्या ये हमने यहाँ कैलकुलेट की है, उतने ही समय में अवशोषित क्वांटम की संख्या ये हमने कैलकुलेट की है, ये हम डिवाइड कर लेंगे और हम क्वांटम लब्धि कैलकुलेट कर लेंगे। एक तंत्र प्रकाश में two into sixteen ten raise sixteen quanta प्रति सेकंड अवशोषित करता है। इसके point zero zero one mole ten minute पे क्रिया करते हैं। क्रिया की क्वांटम लब्धि ज्ञात करनी है। क्वांटम लब्धि एक सेकंड में अवशोषित क्वांटम संख्या की पता है, दस मिनट में वो जैसे अपन कन्वर्ट कर लेंगे, इतने में ही करने की ये अभी हमने पहले किया था, सेम उसी तरह का एक और कर दिया जिससे आप प्रैक्टिस कर पाओ और अच्छे से समझ आ जाए। सेम वापस यही उसी तरह का है, तो हम इसे कैलकुलेट करके देखेंगे और thank you.